असलाम अलेकम दोस्तों मैं सही स्वेक आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल टेकनिकल सही दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको इंडिया और पाकिस्तान सौधी रियाल इस्चेंज रेट के बारे में कुछ अच्छी जानकारी देने की पूरी कोसिस की है उमीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आएगी दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं आज का रियाल रेट क्या है सौधी अरब की बैंकों में इंडिया और पाकिस्तान के लिए तो हमारे वीडियो को आखीर तक देखें और जानिये आज सौधी अरब की कौन सी बैंक सबसे ज़्यादा रियाल रेट दे रही है इंडिया और पाकिस्तान के लिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी सेर करें और जो दोस्त हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे कहना चाता हूँ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिये गए लाल पेटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और गंटे को भी दबा दें जिससे इसी तरह रियाल रेट की ताज़ा अपडेट मिलती रहे आपको सबसे पहले तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं वीडियो को तो सबसे पहले दोस्तों साओधी एरसल बैंक पाकिस्तान का आज कर्याल रेट है 42 रुपे और इंडिया का आज कर्याल रेट है 18 रुपे 7 पैसे उसके बाद दोस्तों Western Union Bank पाकिस्तान का आज का रियाल रेट है 42 रुपे 3 पैसे और इंडिया का आज का रियाल रेट है 18 रुपे 10 पैसे और उसके बाद दोस्तों एक्सप्रेस मनी बैंक पाकिस्तान का आज का रियाल रेट है 42 रुपे 16 पैसे और इंडिया का आज का रियाल रेट है 42 रुपे 10 पैसे और उसके बाद दोस्तो फावरी बैंक पाकिस्तान का आज का रियाल रेटर 42 रुपे 80 पैसे और इंडिया का आज का रियाल रेटर 13 रुपे 12 पैसे और उसके बाद दोस्तों टेली मनी बैंक पाकिस्तान का आज क्रियाल रेट है 42 रुपे 34 पैसे और इंडिया का आज क्रियाल रेट है 18 रुपे 3 पैसे दोस्तों अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो like कर देए और उसके बाद दोस्तों इमजाज बैंक पाकिस्तान का आज का रियाल रेट है 42 रुपे 35 पैसे और इंडिया का आज का रियाल रेट है 42 रुपे 70 पैसे और इंडिया का आज का रियाल रेट है 17 रुपे 99 पैसे उसके बाद दोस्तों बारी आती है वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों को भी शेयर करें और जो दोस्त हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिये गए लाल बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और गंटी को जरूर दबा दे इससे डेली रियाल रेट की ताज़ा अपडेट मिलती रहे आपको सबसे पहले